नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज के हमारे इस वीडियो में। यहाँ पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं आज की इस वीडियो में कौन बनेगा करोड़पति 2023 रजिस्ट्रेशंस से जुड़ी हुई एक बड़ी अपडेट के बारे में। एक बड़ी अपडेट दोस्तों यहाँ पर जो है केबीसी के रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड आ रही है निकलकर। और यहाँ पर जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि पिछली बार देखिए, पिछले साल जो है जब केबीसी के रजिस्ट्रेशन शुरू हुए थे नौ अप्रैल से, तो एक दो अप्रैल के आसपास जो है वो प्रोमो आ गया था केबीसी की तरफ से कि नौ अप्रैल से रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे। और उसके बाद जो है देखिए यहाँ पर लोगों ने रजिस्ट्रेशंस जो है वो करने भी अपने शुरू कर दिए थे। लेकिन जो है देखिए यहाँ पे अभी तक इस बार कोई भी प्रोमो नहीं आया और लोगों को अपडेट भी नहीं मिलेगी यहाँ पर, तो इससे जो है लोग काफ़ी परेशान हैं कि सर बताइए केबीसी के रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होंगे, कब प्रोमो आएगा, क्या-क्या जानकारी आ रही है। तो देखिए इसके बारे में यहाँ पर आज जो है मैं आपको एक बड़ी अपडेट देने वाला हूँ। प्रोमो जो है देखिए यहाँ पर उसकी शूटिंग शुरू होने वाली है या हो चुकी है, इस बारे में देखिए एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। और यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशंस किस दिन से शुरू होंगे ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो आसपास देखिए, अगर आपने यहाँ पर कहीं भी, भी यूट्यूब पे भी सर्च किया होगा तो कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है अभी तक कि केबीसी के रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होंगे। बट यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ इसके बारे में सारी जानकारी। तो चलिए बिना किसी इंतजार के करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलेगा, जिससे कि आप सभी लोगों को कौन बनेगा करोड़पति से जुड़ी हुई सारी जानकारी सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। और बेल आइकन को भी देखिए यहाँ पर दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। चलिए यहाँ पर बिना किसी इंतजार के करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो आज जो है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो देखिए आज चार अप्रैल 2023 है। और पिछले साल मैंने आपको जैसे कि बताया ही है कि पिछले साल तो अब तक प्रोमो आ ही चुका था। तीन चार अप्रैल तक जो है केबीसी ने लगभग दो प्रोमो जो है वो लॉन्च कर दिए थे पिछले साल रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग। लेकिन इस बार जो है देखिए कोई भी प्रोमो नहीं आया है, कोई भी फुटेज भी नहीं आई है अभी तक कि केबीसी की शूटिंग शुरू हुई या नहीं हुई। लेकिन यहाँ पर जो है देखिए एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। वो अपडेट क्या है? वो अपडेट देखिए यहाँ पर ये है कि केबीसी का जो आप यहाँ पर कह सकते हैं कि टेम्परेरी सेट होता है बेसिकली, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ देखिए तो देखिए केबीसी का जो टेम्परेरी सेट होता है बेसिकली टेम्परेरी सेट अगर मैं बारे में आपको इसके बारे में बताऊँ तो, तो देखिए टेम्परेरी सेट दो सेट होते हैं केबीसी के, एक होता है टेम्परेरी सेट, एक होता है परमानेंट सेट। परमानेंट सेट का मतलब वो होता है जो कि पूरे सीज़न जब केबीसी चलता है तब अमिताभ बच्चन जी उस सेट पर आपको पता ही है लोग जाते हैं वहाँ पर, फिर जो केबीसी का मंच बनता है वो परमानेंट सेट होता है बेसिकली, जहाँ पर जो है वो फास्ट फिंगर फर्स्ट राउंड होता है और सारा जो है केबीसी का गेम शो चलता है, वो परमानेंट सेट होता है। टेम्परेरी सेट जो कि केवल रजिस्ट्रेशन के लिए बनाया जाता है, यानी केवल रजिस्ट्रेशन की प्रोमो को शूट करने के लिए। और जैसे कि आपने देखा भी होगा कि भाई उसमें जो है ज़्यादा चीज़ें नहीं होती, उसमें लोग भी नहीं होते, उसमें सिर्फ अमिताभ बच्चन जी आपको देखने को मिलते हैं और एक टेम्परेरी सेट होता है उसमें आपको यहाँ पर जो है उसमें प्रोमो में देखने को मिलता है वो चीज़। तो यहाँ पर जो है टेम्परेरी जो सेट होता है देखिए जिसमें शूटिंग की जाती है प्रोमो की, और जो रजिस्ट्रेशन में सवाल पूछे जाते हैं, आपने देखा होगा दो मिनट की वीडियो आती है, रात नौ बजे, हर रात नौ बजे अमिताभ बच्चन जी की, उसमें आपसे वो सवाल पूछते हैं रजिस्ट्रेशन के दौरान, तो वो जो सारी चीज़ें होती हैं वो कहाँ पर शूट होते हैं, वो टेम्परेरी सेट पर शूट होती है। तो वो सेट बिल्कुल तैयार हो चुका है जैसा कि मेरे पास अपडेट आई है। और यहाँ पर दो दिन में जो है केबीसी की शूटिंग, प्रोमो की जो शूटिंग है वो दो से तीन दिन में शुरू होने वाली है। ये अपडेट देखिए यहाँ पर आ रही है, दो से तीन दिन में रजिस्ट्रेशन के प्रोमो की शूटिंग शुरू होने वाली है। और देखिए यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा तो देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि देखिए जब रजिस्ट्रेशन के प्रोमो की शूटिंग की जाती है, जिसमें यहाँ पर आपको सारी जानकारी दी जाती है कि भाई कब से रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे, कैसे आप रजिस्टर कर पाएंगे, तो वो सब चीज़ें जो है देखिए यहाँ पर वो दो से तीन दिन में ही शूट कर ली जाती है। मतलब ज़्यादा समय नहीं लगता, दो तीन दिन में ही सारे जो क्वेश्चंस होते हैं उनकी सारी वीडियो सब कुछ शूट कर लिया जाता है। और उसके बाद जो है एक दो हफ्ते का टाइम लेते हैं केबीसी वाले, उसको प्रोसेस वगैरह करते हैं और आपको जो है टीवी पर देखने को मिलता है प्रोमो बेसिकली। तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो इस बार जो प्रोमो है देखिए वो जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ पंद्रह अप्रैल, दस से बारह से पंद्रह अप्रैल मैं मान के चल रहा हूँ, बारह से पंद्रह अप्रैल के आसपास प्रोमो देखने को मिलेगा हमें। और रजिस्ट्रेशन जो है देखिए वो अप्रैल के थर्ड वीक में मोस्ट प्रोबेबली देखिए थर्ड या फिर फोर्थ वीक में शुरू होने चाहिए। अगर ज़्यादा डिले हो जाता है देखिए, जो कि हो भी सकता है, तो ज़्यादा डिले होता है तो मई के स्टार्टिंग वीक में तो देखिए डेफिनेटली रजिस्ट्रेशन शुरू हो ही जाएंगे। और पिछली बार के मुकाबले जो है देखिए मैं कहीं ना कहीं ये मानता हूँ कि काफ़ी ज़्यादा डिले इस बार हो गया है। आपको वो रीज़न भी देखिए पता ही है यहाँ पर। तो अमिताभ बच्चन जी भी जल्द ही जो है देखिए शूटिंग शुरू करेंगे। तो अभी तक प्रोमो की शूटिंग ही शुरू नहीं हुई, तो देखिए जाहिर सी बात है पंद्रह से बीस दिन तो अगले रजिस्ट्रेशन शुरू होने के चांसेस बहुत कम है। तो बीस अप्रैल के बाद से ही रजिस्ट्रेशन शुरू होने के चांसेस हैं देखिए यहाँ पे। तो थोड़ा सा आपको देखिए जो है सब्र अपने रखना होगा और उसके बाद जो है ये देखिए जैसे कि अपडेट्स आएंगी कि भाई कब से रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे, कैसे रजिस्टर करना होगा, और जो रजिस्ट्रेशन के सवालों के जवाब है वो तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से देखिए मिल जाएंगे ही। तो सारी चीज़ें जो है देखिए यहाँ पर वो मैं आपको हमारे चैनल के माध्यम से टाइम टू टाइम अपडेट करता ही रहूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा देखिए आप सभी लोग, और वीडियो को लाइक भी ज़रूर से कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आई होगी तो। तो यहाँ पर जो है देखिए ये थी आज की अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।